सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो वीडियो तो मुझे कुछ और शेयर करना था आप सबके साथ में, लेकिन वो शेयर नहीं कर पाई। उसके दो रीज़न हैं। पहला रीज़न तो ये कि वो वीडियो जो था वो अभी कंप्लीट नहीं हो पाया है। बहुत ही अच्छा सा DIY वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, जल्दी आने वाला है। तो दूसरा जो कारण था वो ये कि क्यों नहीं कंप्लीट हो पाया, जैसा कि आप सबको पता है कल मैंने आपके साथ में एक शॉपिंग हॉल वीडियो शेयर किया था जिसमें मैं गई भी थी, मार्केट गई थी, वैक्सीन भी लगवा करके आई थी, मेरी एक मीटिंग भी थी। तो उसमें सब में काम करने के बाद में जब मैं वैक्सीन लगवा करके आई हूँ घर पर तो पहले तो ठीक था, लेकिन रात से मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। एक तो हाथ बहुत अकड़ा हुआ है, यानी कि बहुत पेन है, एक्सट्रीम पेन जो होता है ना वो है। दूसरी चीज़ ये कि थोड़ा सा फीवर सा मुझे फील हो रहा है, पता नहीं फीवर है या बॉडी पेन की वजह से हो रहा है, अभी चेक करना बाकी है। तो बस इसी वजह से मैंने वो वीडियो कंप्लीट नहीं किया है, जल्दी आएगा आपके साथ में। आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स के कमेंट आते हैं मेरे पास रेगुलरली मेरे गैस कुकटॉप के लिए लेकर के कि मेरा गैस कुकटॉप मैंने कहाँ से लिया, कौन से ब्रांड का है। तो ये सारा डिटेल आज मैं आपके साथ में वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। साथ ही साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सा DIY जो मैं आपको 100% रिकमेंड करूँगी कि आप ज़रूर बना करके देखें और बनाइएगा ज़रूर, इतना प्यारा लगेगा ना कि आप बनाएंगे तो आपके घर में चार चांद लगाएगा, वो वाली चीज़ है। तो चलिए शुरू करते हैं। गैस कुकटॉप की डिटेल के साथ साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ इसकी डीप क्लीनिंग भी आपके साथ में। इस तरीके से आप किसी भी गैस कुकटॉप की डीप क्लीनिंग आसानी से कर सकते हैं। तो घर में कभी भी गेस्ट आ जाते हैं या त्यौहार पर जब ज़्यादा खाना वगैरह बनता है या कुछ भी निकल कर के गिर जाता है अगर हमारे गैस कुकटॉप के ऊपर, तो फिर ये बहुत गंदा हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी मैल या डर्ट इसके ऊपर जम जाती है, जिसको क्लीन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये बहुत ही आसान तरीका है इसको क्लीन करने का। सबसे पहले किसी भी गैस कुकटॉप के आपके जो बर्नर होते हैं वो मैक्सिमम गैस गैस कुकटॉप में से निकल जाते हैं, तो उन बर्नर को तो निकाल करके आसानी से अलग से साफ़ कर सकते हैं। किसी भी नीडल की हेल्प से उसके अंदर के अगर कोई होल बंद हुए हैं तो उसको निकाल सकते हैं और उसको साफ़ कर सकते हैं। जब क्लीन करके अच्छे से वॉश करके धूप लगा लें तो आपके बर्नर साफ़ हो जाएंगे। इसके अलावा कुकटॉप की जब क्लीनिंग की बात आती है तो इसको हम करते हैं बेकिंग सोडा और आप जो विनेगर होता है वाइट विनेगर, उसको डाल करके इसके ऊपर थोड़ी देर छोड़ दीजिए और फिर उसके बाद में आप किसी भी जो लिक्विड डिश वॉश होता है, मैं इमली वाला इसके ऊपर यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरा स्टील का कुकटॉप है। इसके ऊपर इमली वाला जो प्रिल होता है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और सारे ही डर्ट वगैरह निकल जाती है। और सबसे अच्छा होता है स्टील वूल। स्टील वूल ले लीजिए या फिर स्टील के ब्रशेज़ वगैरह आजकल ऑनलाइन पर मिल जाते हैं। अगर आप चाहें तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इसका लिंक, तो आप चेक कर सकते हैं। तो उन ब्रशेज़ की हेल्प से आप इसको बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। और इन स्पॉन्ज वाइप की हेल्प से ये जितना भी गंदगी होती है ये अच्छे से निकल आती है। अच्छा, बात करती हूँ अपने कुकटॉप के बारे में। तो मेरा गैस कुकटॉप जो है वो जिंदल कंपनी का है। ये वाला ब्रांड अब आता नहीं है बिल्कुल भी, तो ये काफ़ी पुराना है, लगभग बारह तेरह साल पुराना है, तो इसलिए अभी ये आता नहीं है। इसका कवर के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो कुकटॉप के साथ ही ये कवर है और जो कि अटैच्ड है इसके साथ में। तो इसके मतलब स्क्रू दिए हुए हैं, तो चाहें तो हम इसके स्क्रू से इसको ओपन करके अलग भी कर सकते हैं। गैस कुकटॉप का कवर जो है वो आयरन का बना हुआ है और जो चूल्हा है मेरा वो स्टील का है। मुझे काफ़ी टाइम से बहुत पसंद है ये, तो मैं इसको रेगुलर यूज़ कर रही हूँ, अब तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं आई है। और ऑटोमेटिक गैस चूल्हा है तो इसमें लाइटर की ज़रूरत नहीं पड़ती। हालांकि काफ़ी पुराना हो गया है तो इसका एक बर्नर ख़राब हो गया है ऑटोमेटिक सिस्टम, तो उसको मैं लाइटर की हेल्प से जलाती हूँ, बाकी तो सब ठीक है। तो ये तो रही डीप क्लीनिंग और मेरे गैस कुकटॉप की पूरी जानकारी। और अब चलते हैं DIY की तरफ। तो अगर आपको याद हो तो मेरे पास एक ये बहुत ही पुरानी बॉटल वेस्ट था जो अभी हाल ही में मैंने आपके साथ में शेयर किया था। बॉटल वेस्ट, बॉटल बहुत पुरानी थी, तो इसको मैं अभी मेकओवर कर रही हूँ। और मेकओवर करने के लिए मैंने क्या किया है, जो पेपर नैपकिन होते हैं या फिर किचन नैपकिन होते हैं उसको आधा ग्लू और आधे पानी की हेल्प से मैं यहाँ पर इस तरीके से चिपका रही हूँ। इसके ऊपर नैपकिन चिपकाना इसलिए ज़रूरी है जिससे कि इसके ऊपर थोड़ा टेक्सचर वाला इफ़ेक्ट आए और ये खूबसूरत लगे। मेरी बॉटल के ऊपर ऑलरेडी पेंट हो रखा था तो मैंने इसके ऊपर लेयर लगाई है। अगर आपकी बॉटल पर पेंट ना भी हो आपको तभी भी नैपकिन की लेयर लगानी है। जब ये अच्छे से सूख जाएगा, बिल्कुल अच्छे से दो ढाई घंटे में सूख जाता है, तब मैंने ली है ये मोल्डिंग क्ले या शिल्पकार क्ले, जो भी आपके पास हो अवेलेबल वो ले सकते हैं। तो इस क्ले को लेकर के मैंने दो इस तरीके के हार्डनर और सॉफ्टनर दो आते हैं इसमें क्ले के अंदर, उन दोनों को मिक्स करके इस तरीके से रोल कर लिया मैंने काउंटर टॉप के ऊपर। और अब इसको हमें स्टिक करना है अपनी बॉटल के ऊपर। तो बॉटल के ऊपर स्टिक हम दो तरीके से कर सकते हैं, या तो हम इस तरीके से कर सकते हैं, थोड़ा सा घुमाते हुए, या फिर हम बिल्कुल स्ट्रेट तरीके से भी स्टिक कर सकते हैं, जैसे कि मैं अब करके दिखा रही हूँ। लेकिन इसको स्टिक करते समय हमेशा ग्लू की यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि पीवीए ग्लू का यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। स्टिक होने के बाद में जब ये ड्राई हो जाएगी तो ये हार्ड हो जाएगी और एज it is इसके ऊपर लगी रहेगी। तो बस ये ध्यान रखना है कि जितना आपको डेंस चाहिए या जितना आपको घना चाहिए उतने पास-पास में आपको ये जो स्टिक्स कर रहे हैं हम, जो इसके अंदर ये मोल्डिंग क्ले की हम यहाँ पर लगा रहे हैं मोल्डिंग क्ले को, तो उस तरीके से इतना ही दूर दूर या इतना ही पास पास हमें रखना है। पूरी बॉटल के ऊपर लग जाने के बाद में पहले लंबाई में मैंने लगाया है और अब इसके बाद में मैं इसको चारों तरफ से भी लगाऊंगी। तो उसके लिए मैंने थोड़ी सी क्ले और मैंने मिक्स की है और मिक्स करने के बाद में ये मैंने लगा लिया है। और लगाने के बाद में इसको मैंने लगभग पाँच से छः घंटे के लिए सूखने के लिए दिया था और अब कर रही हूँ मैं इस पर पेंट। पेंट करने के लिए मैंने लिए हैं एक्रेलिक कलर और एक्रेलिक कलर मैं यूज़ कर रही हूँ ग्रीन, येलो, रेड और एक कलर मैं मिक्स करके बनाऊँगी। तो उसके लिए सबसे पहले नीचे के साइड में मैं लगा रही हूँ ग्रीन कलर और ग्रीन कलर इस तरीके से किसी भी फ्लैट ब्रश की हेल्प से अगर आप लगाएंगे तो जल्दी लग जाएगा। और इसको हमें स्मज भी करना है, स्मज किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। तो देखिए पहले मैंने ग्रीन कलर किया और उसके बाद में जब वो सेवेंटी परसेंट सूख जाएगा तब इसके बाद में मैं कर रही हूँ येलो कलर ऊपर के साइड में। अब जब येलो कलर कर दिया और येलो कलर भी थोड़ा सा सूख गया है तो अब क्या करना है, एक गीला ब्रश लेकर के ब्रश को पहले हम वॉश कर लेंगे, रब और थोड़ा सा पोंछ लेंगे, हल्का सा उसके अंदर पानी रहेगा, बहुत हल्का सा। तो ब्रश को बीच में हम लेकर के थोड़ा सा फ्लैट ब्रश को लेकर के इसके ऊपर मिक्स करेंगे, जिससे कि ग्रीन और येलो कलर जो है आपस में मिक्स हो जाए। अब ऊपर के साइड में मैं कर रही हूँ red colour, red acrylic colour use कर रही हूँ मैं। और रेड कलर के हो जाने के बाद में येलो कलर के अंदर थोड़ा सा रेड कलर मैंने मिक्स किया और यहाँ पर बन गया है कैरेट रेड टाइप का कलर। और उसको बनाने के बाद में मैं इसके जो बीच में बचा हुआ पोर्शन है वहाँ पर कर रही हूँ। तो इसमें रेड के दो कलर आ जाएंगे और ग्रीन और येलो कलर जो है वो सब एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे। अभी मैं इसके ऊपर कलर कर देती हूँ, फिर आपको रेड में और कैरेट रेड में फ़र्क दिखाऊंगी। दोनों एक दूसरे को बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। अब देखिए ऊपर के साइड में थोड़ा डार्कर शेड है, नीचे के साइड में लाइटर शेड है, जो कि आपको वीडियो के एंड में देखने को मिलेगा। और अभी इनको भी हमें स्मज करना है। स्मज करने के लिए फिर से हमें फ्लैट ब्रश को बिल्कुल क्लीन करना होगा, वॉश करके अच्छे से। जब उसके अंदर हल्का सा पानी रह जाएगा, बहुत हल्का सा पानी रहे, तब उसको हमें स्मज करना है। ये ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा अगर पानी होगा तो ये स्पिल हो जाएगा या फिर जो ढलक जाता है वो हो जाएगा और फिर हमारा जो बॉटल बेस है वो ख़राब हो सकता है। तो स्मज कर लेते हैं इस तरीके से मिक्स करते हुए दोनों को। और अगर गलती से आपका जो लिक्विड है या कलर है वो स्पिल हो जाए तो उसमें टेंशन वाली बात नहीं है, पहले स्मज कर लीजिए। जैसे कि मेरे भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्पिल हो रहा है। तो जब हम इसको स्मज कर लेंगे आपस में, उसके बाद में जब ये सूख जाएगा तो जहाँ पर येलो कलर के ऊपर स्पिल हुआ है तो येलो कलर के ऊपर हम दोबारा से येलो कलर कर देंगे। तो फिर ये जितना भी स्पिल हुआ है या ढलका हुआ कलर है वो ठीक रहेगा, वो देखने में फिर ख़राब नहीं होगा, जो कि मैं भी अभी कर लूँगी इसको। और जब ये सूख जाएगा अच्छे से, इसके बाद में हमें कुछ और भी है करना। तो यहाँ पर मेरा कलर सूख गया है और जहाँ पर कलर थोड़ा सा ढलका हुआ था वहाँ पर मैंने दोबारा से येलो कलर कर दिया। और जब वो भी सूख गया तो मैं इसके ऊपर कर रही हूँ बहुत ही थिन लेयर एक क्लियर वार्निश की। क्लियर वार्निश करने से इसके अंदर नेचुरल शाइन आ जाएगी, बहुत ही खूबसूरत लगेगी बॉटल। और दूसरी चीज़ ये भी है कि इसके बाद में आप इसको पानी से वॉश कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। लेकिन वार्निश अच्छे से लगनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखें। और जब वार्निश भी अच्छे से सूख गई तब मैंने इसके ऊपर लगा दिए मिरर। तो देखिए मिरर लगाने के बाद में बॉटल वेस्ट जो है वो कुछ इस तरीके से लग रहा है, है ना, बिल्कुल नेचुरल सी शाइन और बिल्कुल ऐसी लग रही है रेडीमेड। और इस तरह की बॉटल वेस्ट अगर आप ऑनलाइन पर लेंगे तो पहली बात तो ये मिलती नहीं है इस तरह की चीज़ें, और अगर आपको किसी हैंडीक्राफ्ट स्टोर पर मिलेगी तो काफ़ी कॉस्टली मिलेगी। और ये जो हैंडमेड कोस्टर्स हैं ये भी इनको साथ में कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। ये कोस्टर मैंने आपके साथ में शेयर किए थे और अगर आपने नहीं चेक किए तो लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगी, आप ज़रूर चेक कीजिएगा और इनको भी ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। मुझे भी कई बार तारीफ़ें मिल चुकी हैं। तो फ़िलहाल आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। क्या अच्छा लगा, अच्छा लगा या तो कितना अच्छा लगा, और अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी मिलूँगी आपसे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.